हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। जैसे आप सभी को पता है कि यहाँ पे पार्लियामेंट का विंटर सेशन चल रहा है और इस विंटर सेशन में गवर्नमेंट काफ़ी कुछ नए बिल वगैरह लेके आ रही है, कुछ नई चीज़ें वगैरह लेके आ रही है। तो दोस्तों उसी में एक दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक नया वोटिंग रिफॉर्म गवर्नमेंट यहाँ पे लेके आ रही है, जिसे ये कहा गया है कि आधार और voter id जो यहाँ पे लिंक हो जाएगा। देखो इसकी डिमांड तो काफ़ी दिनों से चल रही थी, काफ़ी कमिटीज़ वगैरह बनाई गई थी, काफ़ी सुझाव वगैरह मांगे गए थे। इलेक्शन कमीशन के द्वारा इसे कहा गया था कि ये कीजिएगा गवर्नमेंट की तरफ से, तो गवर्नमेंट एंड वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे कि एक्चुअली ये किस तरह से होगा, आधार और voter id linking एंड आगे जाके किस तरह से प्रक्रिया होगी, क्या है इसके जो नई चीज़ें वगैरह, वो सब कुछ हम यहाँ पे जानेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, यूनियन कैबिनेट ने यहाँ पे जो क्लियर्स इलेक्टोरल रिफॉर्म बिल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि electoral reforms ये काफ़ी दिनों से पेंडिंग थे और यूनियन कैबिनेट ने अभी से क्लियर कर दिया गया है। तो पार्लियामेंट में डेफिनेटली अभी क्या होगा, टेबल्ड होगा, उसके बाद दोस्तों ये एक्सेप्ट हो गया नहीं, डेफिनेटली चर्चा वगैरह डेफिनेटली काफ़ी होंगी इसके बारे में। <coughs> तो डिस्कस कर लेते हैं कि एक्चुअली क्या क्या चीज़ें यहाँ पे है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेंगे कि ये जो बिल है electoral reforms का दोस्तों, जो कि क्लियर किया गया कैबिनेट के द्वारा, वो क्या है और क्या नहीं है, ये सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली इसमें क्या क्या प्रोविजंस वगैरह है। मेरा नाम है नीलेश दोस्तों, आप मुझे फॉलो कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर Nilesh sir Unacademy, as well as Unacademy के प्रोफाइल पे आइएगा, वहाँ पे स्पेशल क्लास में हम काफ़ी चीज़ें डिस्कस करते हैं, डिटेल में डिस्कशन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं कि असल में इशू है क्या दोस्तों, कि नया जो इलेक्टोरल रिफॉर्म है वो क्या था, क्या है एक्चुअली। देखिए दोस्तों हुआ क्या है, यूनियन कैबिनेट ने ये जो प्रपोजल है, ये प्रपोजल यहाँ पे क्या कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया है कि ये अमेंडमेंट्स, देखिए अब अमेंडमेंट है तो डेफिनेटली किसी न किसी एक्ट में ये बदलाव तो होगा, तो वो दोस्तों एक्ट है आपका रिप्रेजेंटेशन एक्ट, रिप्रेजेंटेशन एक्ट। अगर हम बात करते हैं, देखिएगा यहाँ पे इलेक्टोरल लॉ जो लॉ जो है ना, अब क्या होगा, इसमें कुछ चेंजेस वगैरह आएंगे जो भी इलेक्शन से रिलेटेड वगैरह होंगे दोस्तों। Electoral law seeking to bring a bring in key electoral reforms on linkages of voter ID with the Aadhaar. तो voter id का अब आधार के साथ लिंकेज होने के बाद दोस्तों होगा क्या, देखिए आपको बता दो कि बहुत से लोग काम के वजह से या, या फिर हम कहेंगे ट्रैवलिंग करते हैं, यहाँ से वहाँ शिफ्ट होते हैं, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ डुप्लीकेट aadhaar card बन जाते हैं, या, या फिर वहीं पे मेरा आधार, समझो मैं यहाँ से महाराष्ट्र से कहीं और जा रहा हूँ, मैंने राजस्थान में यहाँ पे कर लिया, तो मेरे दो aadhaar card हो जाएंगे अगर मैं वहाँ पे रजिस्टर करता हूँ, बहुत साल तक वहाँ पे रहता हूँ, तो ये डुप्लीकेट जो हो जाते हैं, जो बोगस हो जाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं इसे टैकल करना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। वहाँ भी मेरा आधार, वहाँ भी मेरा voter id, यहाँ भी मेरा voter id है, तो इसे कहीं ना कहीं कम करना था, इसे कहीं ना कहीं जो लूप होल्स होते हैं दोस्तों, वो उस लूप होल्स को बाहर निकालना था। तो गवर्नमेंट और देखिए इलेक्शन कमीशन ने ऐसा काफ़ी बार कहा है कि एक ही आदमी के दो तीन वोटर कार्ड वगैरह है तो कहीं बोगस मतदान ना हो जाए, बोगस वोटिंग ना हो जाए, तो ये प्रपोजल इलेक्शन कमीशन ने ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास भेजा था। गवर्नमेंट इसके ऊपर डेफिनेटली काफ़ी बात बातचीत वगैरह कर रही थी, सुझाव वगैरह मांग रही थी। एंड देखिए कि यहाँ पे वो तो एक बात है कि हमें डुप्लीकेट एंट्रीज वगैरह यहाँ से निकालनी है voter id वोटर लिस्ट से, लेकिन और भी एक इंपॉर्टेंट बात है, जिनका भी 18 साल पूरा होता था वो डेफिनेटली वोटिंग कर पाते हैं, लेकिन उनके लिए खुद को रजिस्टर करने के लिए साल में सिर्फ एक बार ही दोस्तों उन्हें मतलब सिर्फ एक जनवरी को वो रजिस्टर कर पाते थे एज ए वोटर और खुद का नाम वहाँ पे ऐड कर पाते। लेकिन उनका क्या, जो एक जनवरी के बाद दोस्तों अठारह साल के होंगे, तो ये भी कहीं ना कहीं अमेंडमेंट करना था, ये भी कहीं ना कहीं दोस्तों चेंज करना था। ये सारे प्रपोजल्स को अब कैबिनेट कमेटी ने यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया है और यही सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और वो कहाँ पे दोस्तों होगा, ये जो बिल है ना दोस्तों, ये बिल अमेंड करेगा representation of the people's act को 1951 को, ये ध्यान में रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये ऑनगोइंग जो विंटर session है डेफिनेटली यहाँ पे होगा एंड उसके बाद चर्चाएं काफ़ी होंगी, डिस्कस भी किया जाएगा। और दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कही जा रही है कि ये जो है ना make a gender neutral provision इसमें ऐड कर दिया गया है। मतलब देख लीजिएगा, पहले होता क्या था कि जो मेल सर्विस है, मतलब जो पुरुष आदमी काम करता है तो उसकी जो वाइफ है, तो दोस्तों only the wife of a male service voter to register as a voter in same constituency as him. मतलब अगर एक एक पुरुष है जो काम करता है एक जगह से दूसरी जगह चला गया तो उसका नाम दोस्तों वहां पे वोटर लिस्ट में ऐड कर देगा, तो उसकी वाइफ का भी ऐड होता था। लेकिन ये जो है ना, ये महिला के बारे में नहीं होता, मतलब, मतलब महिलाएं काम कर रही है एक जगह पे, तो उनका नाम, उनके पति का नाम उसमें ऐड नहीं, क्योंकि वहां पे जो क्लॉज है ना वाइफ, वाइफ का ही नाम ऐड होगा पुरुष के बाद। तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों एक चेंज था, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में काफ़ी महिलाएं काम करती हैं, उनके साथ उनके पति भी वहां पे शिफ्ट होते हैं, तो उनका नाम तो ऐड नहीं हो सकता क्योंकि क्लॉज ऐसा है ही नहीं, क्योंकि अमेंडमेंट एक्ट में ऐसा दिया नहीं है। ये बहुत बार दोस्तों होता था, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे काफ़ी जो चीज़ें वगैरह है मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। देख लीजिएगा यहाँ पे होता क्या है। जब भी यहाँ पे army man's wife is entitled to be enrolled as service voter, मतलब आर्मी मैन आपको पता है कि उनकी यहाँ से वहाँ बदली हमेशा होती है, प्रमोशन होता है और वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होते हैं। तो समझिएगा अगर आप ट्रांसफर हो गए, मेल ऑफिसर का ट्रांसफर होता है तो उसकी जो फीमेल जो वाइफ है ना, तो उसको तो वोटर लिस्ट में जगह मिल जाती है, लेकिन what about the women, क्योंकि आपको बताऊं कि यहाँ पे वुमेन ऑफिसर जो है उनके हस्बैंड की वहाँ पे एंट्री नहीं होती थी, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो उसे यहाँ पे दोस्तों उन्होंने क्या किया इलेक्शन कमीशन ने, जो वाइफ वाला जो वर्ड है ना, हम क्या करेंगे उसे रिप्लेस कर देंगे स्पाउस के साथ। मतलब आपका क्या, आ, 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 आपका सहकारी अगर हम कहेंगे चलिए स्पाउस मतलब समझ सकते हो कि पत्नी या पति दोनों में से कोई भी दोस्तों। तो ये वाला वर्ड जो है ना, ये कहीं ना कहीं जेंडर इक्वलिटी यहाँ पे ला रहा है। मतलब पति पत्नी के बाद अगर पति वहां पे आ रहा है तो पति का नाम भी दोस्तों उस लिस्ट में होना चाहिए। ऐसा प्रपोजल यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ने यहाँ पे कहा था और डेफिनेटली ये भी इसमें ऐड कर दिया गया है। आगे जाके जब भी बिल टेबल किया जाएगा उसके बारे में डिटेल में चर्चा तो करेंगे ही, लेकिन ए, एक और एक चीज़ आपको बता दूं यहाँ पे कि दोस्तों देख लीजिएगा, ये जो नया जो अमेंडमेंट यहाँ पे और लाएंगे ये कि एम्पावर करेगा इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन काफी पावर देगा उस दौरान। देखिए क्या पावर होगा यहाँ पे कि जब भी इलेक्शन दोस्तों होता है, आपको पता है कि आपको पोलिंग स्टेशन का पोलिंग स्टेशन जो होता है जहाँ पे मतदान होना है, जहाँ पे वोटिंग होनी है, वो आपको क्रिएट करना होता है। वहाँ पे दोस्तों बैलेट बॉक्स का स्टोरेज करना इंपॉर्टेंट होता है। और उसी के साथ दोस्तों वहाँ पे क्या होगा कि वो जो है ना जो प्रीमाइसेस होगा वो रिक्विजिशन ऑफ द प्रीमाइसेस, मतलब उस प्रीमाइसेस को वो किसी भी पर्पज के लिए, इनमें से पोलिंग स्टेशन के लिए या फिर बैलेट बॉक्स की स्टोरेज के लिए वो यहाँ पे ले सकते हैं।
ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मतलब समझिए कि इलेक्शन कमीशन की कोई पे इलेक्शन है तो उस जगह पे आपको बैलेट बॉक्स रखने के लिए कुछ जगह चाहिए और वो जगह वहाँ पे खाली नहीं है, तो आप आप वहाँ पे वो जगह खाली करवा सकते हो, वहाँ पे बैलेट बॉक्स वगैरह रखवा सकते हो, पुलिस स्टेशन क्रिएट करवा सकते हो। इसी के साथ दोस्तों और भी काफ़ी चीज़ें इसमें है, जैसे कि आपको फोर्सेस वगैरह लगती है, उनका रहना हो गया, या फिर कोई अधिकारी वगैरह है उनकी भी सारी चीज़ें वगैरह। तो ये सब कुछ जो है ये इलेक्शन कमीशन को यहाँ पे पावर देता है कि आपको वहाँ पे प्रेमाइसेस खाली करने के लिए अधिकार मिलते हैं। तो ये अमेंडमेंट दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट, जैसे हमने देखा इलेक्शन कमीशन के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट था, वो भी हमने देख लिया, और जो डुप्लीकेट वोटर्स वगैरह होते हैं उसके बारे में देख लिया, और जो अठारह वर्ष से कंप्लीट होता है वो भी हमने यहाँ पे देख लिया, और ये जो जेंडर न्यूट्रल जो है ना ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में महिलाएं काफी ज्यादा काम कर रही है, वो और बढ़ोतरी हो रही है, तो इसलिए ये चेंजेस जरूरी भी थे। जानेंगे दोस्तों और चेंज यहाँ पे क्या हो चुके हैं, देखिएगा। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो है ना आपको आधार लिंक करना है या नहीं करना है voter id से, ये वॉलंटरी होगा, मतलब ये आप पे डिपेंड है, आप करना चाहते हो तो that's great, आप नहीं करना चाहते तो फाइन। तो ये जो बिल है ना दोस्तों, सोर्सेज कह रहे हैं कि ये अमेंड करेगा अपना रिप्रेजेंटेशन एक्ट, जो कि आपको empower the electoral register officer to seek Aadhaar number existing as well as the new voters. लेकिन ये वॉलंटरी होगा, अगर चाहते हो तो आप जा सकते हो गवर्नमेंट के ऑफिस में और इसे लिंक कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात देखते हैं कि क्यों ऐसा क्यों कहा गया है, क्योंकि बहुत से लोगों के मन में दोस्तों शंका थी कि मेरा डेटा प्रोटेक्ट रहेगा या नहीं रहेगा। आ, आ, काफ़ी शंकाएं हैं, काफ़ी इसके ऊपर डाउट्स वगैरह, तो that's why बहुत लोग यहाँ पे ना चाहे कि मेरा आधार लिंक हो जाए, क्योंकि देखिएगा voter id हर एक का अलग होता है, voter id डुप्लीकेट वगैरह होते ही, लेकिन आधार से इसे लिंक क्यों किया जा रहा है, क्योंकि आधार एक आपका यूनिक नंबर है। अगर आधार से लिंक किया जाएगा तो डेफिनेटली आप पूरे इंडिया में कहीं भी रहो, आपका वोट एक ही बार दोस्तों वहाँ पे काउंट होगा और आपका नाम एक ही बार वहाँ पे लिस्ट में आएगा। तो ये कहीं ना कहीं एक गेम चेंजर डेफिनेटली होगा इन टर्म्स ऑफ जो बोगस वोटिंग होती है, इसे लिंक करने के बाद दोस्तों ये देखिए Aadhaar number only be used for the purpose of voter authentication. तो ये अगर एक बार आप अगर यहाँ पे मुंबई में समझो वोट कर रहे हो, अगर आप दिल्ली में भी आपका voter id तो वहाँ पे वोट करोगे, अगर aadhaar card लिंक कर तो ऑलरेडी दिखाया जाएगा कि yes you are already voted over there, Lok Sabha चुनाव की अगर बात होती है दोस्तों, तो ये कहीं ना कहीं ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन हाँ, ये वॉलंटियर यहाँ पे दिया गया है, इसके बारे में आगे भी जानेंगे कि किस तरह से ये होगा और किस तरह से रिफॉर्म वगैरह आएंगे। लेकिन बता दूं ये जो एक्ट है, ओके, ये जो बिल वगैरह जो प्रपोज किया गया है और एक्सेप्ट कर लिया गया है, ये अमेंड करेगा पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट दोस्तों, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 को। देखिए मल्टीपल डेट्स यहाँ पे दिए जाएंगे रजिस्टर करने के लिए। अगर आपकी उम्र 18 साल कंप्लीट होती है, सिर्फ 1 जनवरी नहीं, अब डेट्स यहाँ पे चेंज कर दिए जाएंगे, मतलब आपको 1 जनवरी भी मिलेगा, आप 1 अप्रैल को, जुलाई 1 को, अक्टूबर 1 को भी आप क्या कर सकते हो, आपका खुद का नेम वहां पे एंटर कर सकते हो और अपडेट कर सकते हो। काफी ये महत्वपूर्ण चीज दोस्तों यहाँ पे की गई है। जनरल न्यूट्रलिटी की हमने बात करी वहां पे कि सिर्फ सिर्फ मेल के आ, मतलब जो है पत्नी को ही नहीं तो पति को भी दोस्तों उसमें ऐड कर दिया जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये सेक्शन दोस्तों ये भी कभी कभी आप ध्यान में रखिएगा कहाँ कहाँ इंप्लीमेंट वगैरह किए जा रहे हैं, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट है representation of the peoples act 1951। Question exam में डेफिनेटली आएगा दोस्तों। देख लीजिए यहाँ पे और एक बात मैंने मैंने आपको कहा कि डेट्स वगैरह मतलब चार बार आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, पूरे साल में जा सकते हो, खुद को रजिस्टर कर सकते हो। दूसरी वाली बात यह रही कि जेंडर न्यूट्रलिटी, अब पत्नी नहीं तो पति भी दोस्तों वहाँ पे स्पाउस करके ऐड होगा, सिर्फ वाइफ ही नहीं तो स्पाउस वाला नाम वहाँ पे आ जाएगा, मतलब आप पति भी हो सकते हो पत्नी भी हो सकते हो। अगर आपके पति पत्नी बाहर काम के लिए जा रहे हैं, वो वहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं, तो आपका भी नाम उस वोटर लिस्ट में दोस्तों ऐड हो जाएगा। और इलेक्शन कमीशन को भी दोस्तों यहाँ पे काफ़ी पावर दी जा रही है ताकि देखिए एनी पर्पस, मतलब अगर आपको हाउसिंग चाहिए सेंट्रल पैरा मिलिट्री के लिए, फोर्सेस तो डेफिनेटली लगते हैं प्रोटेक्शन के लिए, आ, आ, उनके एम्प्लॉयज़ है, ऑब्जर्वर है, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपसे बात की थी, तो वहाँ पे इलेक्शन कमीशन को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पावर दिए जाएंगे। और भी इंपॉर्टेंट बात हो रही है कि क्या ये रिफॉर्म अभी हो रहा है, इसके पहले हुए नहीं थे क्या, देखिए 1951 के बाद अभी हो रहे, तो नहीं, पिछली बार भी काफ़ी दोस्तों यहाँ पे रिफॉर्म्स वगैरह हुए थे। आपको बता दूँ कि election commission had in 2015 taken up, मतलब उन्होंने ये कहा था कि हम क्या करें, voter id को और aadhaar card को एक कर लेते, मतलब एक जो आपकी national electoral roll purification authentication programme, इसके अंडर नेरपैप के दो अंडर ये कहा गया था कि हम इसे करेंगे, इलेक्शन कमीशन ने ऐसा कहा था। लेकिन यहाँ पे बता दूं कि यहाँ पे ना 32 करोड़ जो आधार नंबर से वो सीडेड का मतलब वो वहाँ पे कर भी दिए गए थे, ऐड भी कर लिए थे, लिंक भी कर दिया गया था। लेकिन यहाँ पे ईसी ने, इलेक्शन कमीशन ने कहा इसे हम अबेंडन कर देंगे इस प्रोग्राम को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया restricting the use of Aadhaar. Aadhaar को इतना भी आप पूरी तरह से सब जगह ना करो कि उसका मिसयूज वगैरह कभी हो जाए, तो that's why ये जो प्रोग्राम है ये इलेक्शन कमीशन को यहाँ पे क्या कर दिया गया, बंद करना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि अगर आपको ये चीजें करनी है तो आपको रिप्रेजेंटेशन एक्ट में क्या करना पड़ेगा, अमेंड करना पड़ेगा, उस चीज में आपको बदलाव करना पड़ेगा, तभी जाके आप ये चीज कर सकते हो, तभी जाके आप आधार को लिंक कर सकते हो। तो अभी इलेक्शन कमीशन लॉ में लॉ मिनिस्ट्री जो है दोस्तों उनके साथ काफ़ी डिस्कशन वगैरह चल रही थी कि आप इसे प्लीज़ कीजिएगा एंड इसे इनिशिएट कीजिए। तो तभी जाके यहाँ पे लॉ मिनिस्ट्री में यहाँ पे एग्री हुई, जब उस टाइम पे रविशंकर प्रसाद वहाँ पे मिनिस्टर्स वगैरह थे। देखिएगा ये जजमेंट आया था 2019 में सुप्रीम कोर्ट का, तभी जाके इलेक्शन कमीशन ने इसे बंद कर दिया। देखिए due to the amendment in the Aadhaar card, आप अब यहाँ पे अमेंडमेंट वगैरह करो, and election commission wrote to the law ministry कि भाई सुटेबल अमेंडमेंट आप कीजिए ताकि हम क्या कर सके, voter id को और आधार को लिंक कर सके और इसे बेहतरीन एक प्रक्रिया बना सके। And this was agreed by the law ministry, ऐसा हुआ और लॉ मिनिस्ट्री से एग्रीड भी कर दिया कि ठीक है हम इसे कर देंगे। उस टाइम पर जो मिनिस्ट्री थे रविशंकर प्रसाद, इन्होंने वहां पे कहा कि यस, उन्होंने इस प्रपोजल पे वर्क करना शुरू कर दिया था। और अभी भी अगस्त दिस ईयर मिनिस्टर अभी जो है किरेन रिजिजू, तो ये इन्होंने इन्फॉर्म किया कि government was considering, okay government was considering इस प्रपोजल, इलेक्शन कमीशन का जो भी प्रपोजल है aadhaar card और voter id को लिंक करने का, उस पर गवर्नमेंट विचार कर रही है। और डेफिनेटली अभी जो न्यूज आई दोस्तों, यस उन्होंने यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब थोड़ी चीजें यहाँ पे जानेंगे दोस्तों कि आफ्टर कंसल्टिंग ये सारे स्टेक होल्डर, मतलब काफी सुझाव आए, बहुत लोगों के साथ डिस्कशन भी हुआ, तो टू फोर्टी फोर्थ और टू फिफ्टी फिफ्थ जो रिपोर्ट वगैरह है ये भी दोस्तों यहाँ पे सबमिट की गई। एंड काफ़ी रिफॉर्म्स वगैरह है इसमें ऐड किए गए। और बता दूं कि include the disqualification of contesting election. देखिएगा ये जो रिफॉर्म है ना, ये ये रिफॉर्म सिर्फ कुछ चीज़ों के लिए नहीं, ये, ये रिफॉर्म electoral reforms है, मतलब काफ़ी बड़ा बदलाव है। अगर हम इलेक्शन कमीशन की यहाँ पे बात करें, इलेक्शन फाइनेंस की बात करें, ओपिनियन पोल्स की बात करें, बैन ऑन पेड न्यूज़ भी होता है। अगर हम बात करें कि contesting election on framing of charges, कौन से चार्जेस उन पे लगाए जाए, ये सारी चीज़ों के बारे में काफ़ी बड़ा बदलाव ये बिल लेके आएगा। एंड ऐसा मिनिस्टर हमारे जो किरण रिजिजू है, इन्होंने यहाँ पे ये कहा ये चीज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये, ये इस बिल को हमें जो है ना एक पूरे इलेक्टोरल रिफॉर्म की तरह देखना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी रिवोल्यूशन भी लेके आएगा। लेकिन इससे होने वाला जो डेटा प्रोटेक्शन के बारे में जो खतरा है, जो बहुत लोगों के बीच में है कि aadhaar card कितना, मतलब कितना ये डेटा अपना सिक्योर रखेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट वाली चीज़ है। और ये गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने हमारे सारी जनता को यहाँ पे एश्योर करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से इसे प्रोटेक्ट किया जाएगा। लेकिन क्या आपका aadhaar card लिंक है voter id से, ये आप अगर देखना चाहते हो स्टेटस वगैरह कि प्रीवियसली ऐसा हुआ था या नहीं हुआ था, देखिएगा voters portal dot E C I dot G O D dot in इस वेबसाइट पे जाके दोस्तों आप क्या कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि आ, मेरा aadhaar card लिंक है या नहीं है voter id से। और इसके साथ दोस्तों ये नोटिफिकेशन सेइंग that की request has been register and is under process will appear. Okay, अगर होगा तो डेफिनेटली रिक्वेस्ट आपका वहां पे लिखा आएगा, अगर नहीं होगा तो वैसे भी लिखा आएगा ही वहां पे। तो ऐसे जाके आप इस वेबसाइट पे चेक कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात देखो, देखो अगर आपको लिंक करना है तो आप क्या कर सकते हो, you can also link your Aadhaar card with the voter ID by sending one SMS. आप एक एसएमएस कर सकते हो 166 और 51969 in the given format below. देखिए ये जो फॉर्मेट है अगर आप ऐसे सेंड करते हो तो डेफिनेटली आपका जो आधार है लिंक करने की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो। तो इतने सारे ऑप्शंस दिए जा रहे हैं, तो ये देखेंगे आगे जाके चर्चाएं भी काफ़ी होगी, बिल टेबल भी किया जाएगा, काफ़ी सारे डिस्कशन हो गए अपोजिशन पार्टीज की तरफ से, वो भी जैसे जैसे डेवलप होते जाएंगे दोस्तों हम डिस्कस करते रहेंगे, पूरा एनालिसिस यहाँ पे करते रहेंगे किस तरह से आगे बढ़ा जा सकता है। तो ये था आज का डिस्कशन, शायद आपको समझ में आ चुका होगा कि एक्चुअली जो आधार जो लिंक किया जा रहा है voter id के साथ, वो क्या-क्या सुझाव यहाँ पे डाले गए हैं, क्या इलेक्शन कमीशन यहाँ पे कहना चाहती है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात आगे जाके इस पे क्या होगा और आप किस तरह से कर सकते हो। सिर्फ उतने ही रिफॉर्म्स नहीं तो काफ़ी बड़े रिफॉर्म्स भी यहाँ पे लेके आ रहे हैं, जो कि धांधली वगैरह होती है, भ्रष्टाचार उस टाइम पे होता है, फाइनेंस का प्रॉब्लम होता है, कुछ गाड़ियाँ पकड़ी भी जाती है। तो इस चीज़ों में दोस्तों हो रहा है, देखेंगे आगे जाके किस तरह से डेवलपमेंट होती है, किस तरह से सारी चीज़ें निकल के आती हैं, और जैसे निकलते हुए आएंगी कुछ न्यूज़ आएंगी डेफिनेटली आपके साथ शेयर यहाँ पे की जाएंगी। तो दोस्तों ये था आज का सेशन। अगर आपको इसी तरह की डिटेल में पढ़ाई करनी है तो जनरल स्टडीज के लिए दोस्तों 15 दिसंबर से ऑलरेडी बैच शुरू हो चुकी है, आप इसमें आ सकते हो और पूरा syllabus इसमें कवर किया जाएगा। एज वेल एज अगर आपको लगता है कि रीजनिंग मैथ्स भी दोस्तों कवर करना है सर तो आ जाइएगा SSC CGL की इस पूरी लक्ष्य वाली बैच में दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट ये बैच रहेगी आपके लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये मेरा पढ़ाई हो चुकी है सर, मैं आप टेस्ट वगैरह देना चाहता हूँ, मुझे टेस्ट करके मुझे खुद को चेक करना है, तो आ जाइए फ्री टेस्ट सीरीज में। ओके, इतनी सारी फ्री टेस्ट अनअकैडमी आपको दे रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब भी प्लस क्लास में आते हो आपको एक मौका मिलता है, मतलब हर टाइम आपको एक ऑप्शन होता है दोस्तों रेज हैंड का, आप वहाँ पे कर सकते हो रेज हैंड और अपने एजुकेटर से बात करके सारे जो डाउट्स वगैरह वो वही के वही बात करके क्लियर कर सकते हो। और दोस्तों कि सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि अगर आपको Subscription लेना है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एन डब्ल्यू टेन यूज़ करके, एन डब्ल्यू टेन यूज़ कीजिएगा, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, प्लस आप जितने भी स्पेशल क्लास देखते हो आपके अकाउंट में उतने कॉइन जमा हो जाते हैं। उस कॉइन को अगर आप कन्वर्ट कर सकते हो तो फाइव टू टेन परसेंट आपको यहाँ पे एडिशन मिल सकता है। जितने आप स्पेशल क्लास देखते हो तो उनके लिए एक एडवांटेज है जो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म को काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो अनअकैडमी आपको यहाँ पे डिस्काउंट उसका भी दे रहा है दोस्तों, तो इसका आपको प्राइस मिलेगा फाइव एट फाइव जीरो और अगर कॉइन यूज़ करते हो तो डेफिनेटली ये कहीं ना कहीं पाँच हज़ार के नीचे आ जाएगा और आपका ई एम आई भी काफ़ी कम हो जाएगा। तो हम चाहते हैं कि एक लॉन्ग टर्म प्रिपरेशन आप करो और हमारे साथ आके आपके जो फाइनेंशियल सपने, आपके जो ड्रीम है दोस्तों, वो ड्रीम यहाँ पे कंप्लीट कर लो। अनअकैडमी पे दोस्तों कोई भी वीडियो आपको इनअप्रोप्रिएट लगता है तो डेफिनेटली रिपोर्ट कीजिएगा, आप प्राइस वगैरह भी जीत सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सेशन अगर अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर तो कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले वीडियोस आपके तरह आपकी तरफ पहुंचते रहें। तो till then tata bye bye take care, अपना ध्यान रखिए दोस्तों, मिलते हैं ज़रूर कुछ अगले वाले करंट इश्यूज के साथ। टाटा बाय बाय टेक केयर दोस्तों, बाय।